हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं cross repeat के बारे में। तो cross repeat के बारे में जानने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ फ्रेंड्स, जो मेरे पास है, आप देख सकते हो यहाँ पे ऑल ओवर पैक, जो आपको मैं इस वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन करूंगा, जो सिंपल क्वेश्चन होगा, जिसका आपने कमेंट करके आंसर देना है, फिर आप इस पैक को जीत सकेंगे। तो कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेने के लिए फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और मैं जो सवाल पूछूंगा उसका सही से आंसर दीजिए, जिससे आप इस पैक को डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए आते हैं हमारे टॉपिक पे। हमारा आज का टॉपिक है जो cross repeat. तो ये कुछ हमारे पास डिजाइन है फ्रेंड, इसका आप रिपीट देख सकते हो, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, ये इसका एक स्क्वायर में रिपीट है। लेकिन आप देख सकते हो यहाँ पे एक बीच में ये जो फ्लावर है वो भी ये सेम फ्लावर है। मतलब इसका क्या हो गया कि ये इसका यहाँ से यहाँ तक रिपीट है, ये cross repeat है। मतलब ऐसा एक ट्रायंगल बनता है यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। ओके फ्रेंड्स, ये एक cross repeat है। ऐसी एक दूसरी फाइल दिखाता हूँ फ्रेंड्स, इसमें आप देखो यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से ये बीच तक, मतलब ये ट्रायंगल बनता है। यहाँ से यहाँ तक इसका जो रिपीट है वो cross repeat है। और एक दूसरी फाइल में दिखाता हूँ आपको, इसमें भी आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एक रिपीट है, ये एक फ्लावर है और वैसा ही फ्लावर एक यहाँ पे है, मतलब ये इसका cross repeat है। तो इसे सेट करना है हमें फ्रेंड्स। ऐसे रिपीट अगर आपके पास आते हैं कोई भी, तो मैं आपको इस फाइल में दिखाऊंगा, क्योंकि इस फाइल में जो है वो क्रॉस थोड़ा ज़्यादा हो गया है, तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कर रहा हूँ। इस फाइल का रिपीट हम कैसे क्रॉस सेट करेंगे और उसके बाद इसे फिल कैसे करते हैं, मतलब उसको स्क्वायर कैसे करते हैं। तो इसको समझने के लिए फ्रेंड्स वीडियो को ध्यान से देखते रहिए लास्ट तक। तो सबसे पहले मैं फ्रेंड्स इस फ्लावर के नीचे एक गाइडलाइन रखूंगा, वैसे ही सेम गाइडलाइन मैं इस फ्लावर के नीचे भी रखूंगा। आप देख रहे होगे मैंने यहाँ पे भी एक गाइडलाइन रखी और यहाँ पे भी एक गाइडलाइन रखी। अब उसी तरह से मैं इस फ्लावर के यहाँ पे गाइडलाइन रखूँगा फ्रेंड्स। ये जो आपको दिख रहा है फिगर, यहाँ पे मैंने गाइडलाइन रखी, वैसे ही मैं यहाँ पे भी रखूँगा इस फ्लावर के यहाँ पे, यहाँ पे, वैसे ही यहाँ पे भी रखूँगा। आप देख रहे होगे यहाँ पे ये वाला यहाँ पे रखा, ये वाला यहाँ पे और ये वाला यहाँ पे। तो आप देख रहे होगे फ्रेंड्स इसका जो ये कोना है वो यहाँ पे टच हो रहा है और ये यहाँ पे टच हो रहा है, इसका यहाँ पे टच हो रहा है और इसको यहाँ पे टच हो रहा है। लेकिन ये वाला जो पोर्शन है वो कुछ उसके तरह सेम नहीं दिख रहा है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, इसका और इसका जो रिपीट है यहाँ से यहाँ तक का रिपीट, उसे सीधा करना होगा पहले। तो उसे सीधा करने के लिए मैं यहाँ से एक सिलेक्शन लूँगा, इसको जो ये पॉइंट है वो इसके बराबर ही में आना चाहिए, उतना मैं सीधा करूँगा। यहाँ पे मैं इसको सीधा कर रहा हूँ फ्रेंड्स। आप देख रहे हो इसका पॉइंट और इसका पॉइंट सेम आ गया है और इसका भी ये यहाँ पे गाइडलाइन सेम आ गया है। ओके, तो इसे मैं एंटर करूँगा। अब आप देख रहे हो कि ये जो हमारा पोर्शन है वो हट गया है यहाँ से, तो इस वाली गाइडलाइन को मैं थोड़ा ऊपर कर लूँगा। अब फ्रेंड्स आपने क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक एक सिलेक्शन लेना है।
अब यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन लेने के बाद आपने अल्टर एस टी दबाना है। अल्टर एस टी मतलब सिलेक्शन सिलेक्ट हो जाएगा। तो उसे यहाँ पे आपने दोनों तरफ से परफेक्ट बिठाना है और जो ये बीच वाली लाइन है उसे सेंटर में लाना है। ये मैंने सेंटर कर दी, अब इसे एंटर कर दूंगा। अब आप देख पा रहे हो इसमें और इसमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ये दोनों बराबर दिख रहे हैं, लेकिन ये थोड़ा क्रॉस हो रहा है। तो उसे क्या करेंगे हम, यहाँ से एक सिलेक्शन लेंगे पूरा फाइल को, कंट्रोल टी करके यहाँ से थोड़ा सा मैं यहाँ से स्लाइड खसाऊंगा इसको। ये हमारा हो गया फ्रेंड्स। अभी आप देख पा रहे होगे कि इसका जो रिपीट है वो परफेक्ट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ये टच हो रहा है, यहाँ पे ये टच नहीं हो रहा है, थोड़ा स्लाइड यहाँ पे है, तो उसे मैं सीधा कर दूंगा यहाँ से कंट्रोल टी करके, यहाँ से फिर से ऐसा करूँगा, वो परफेक्ट हो गया फ्रेंड्स। यहाँ पे भी परफेक्ट हो गया, अब यहाँ पे भी परफेक्ट हो गया। तो अभी मैं इसे कंट्रोल डी करूँगा। अब आपने यहाँ से यहाँ तक एक गाइडलाइन रखनी है और चेक कर लेना है खाली कि जो आपका फ्लावर है वो सेम पोजीशन में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो अब फ्रेंड्स आपने देखना है कि ये जो फ्लावर्स है वो परफेक्ट सभी साइड से परफेक्ट आ गए कि नहीं। तो वो कैसे देखेंगे फ्रेंड्स, आपने सबसे पहले देखना है कि ये फ्लावर यहाँ पे इतनी दूरी पर है, तो यहाँ पे भी उतनी ही दूरी पर है, सेम दूरी पर है फ्रेंड्स। तो उसी तरह से आपने देखना है कि ये पत्ती इधर इस लाइन से इधर इतना आ रही है, तो उसे मैं यहाँ से ये वाला नहीं आ रहा है, तो ऐसे यहाँ से मैं सिलेक्ट करूँगा इतना पार्ट, कंट्रोल टी करके राइट क्लिक करके यहाँ पे वर्क करूँगा। वर्क करने के बाद मैं उसको इस वाले पोर्शन की तरह ही कर दूंगा। ये हमारा यहाँ से यहाँ तक आ गया फ्रेंड्स, ओके। और आपने यहाँ पे भी देखना है ये वाला फिगर जो यहाँ पे टच हो रहा है वो यहाँ पे बहुत बहुत मतलब बहुत ज़्यादा बाहर जा रहा है, तो उसे भी हमें ठीक करना है। उसके लिए यहाँ पे एक गाइडलाइन रख देंगे इस फ्लावर के ऊपर, इस फ्लावर के ऊपर मतलब वो जो पत्ती है उसके ऊपर। अब मैं यहाँ पे इस एक सिलेक्शन लूँगा फ्रेंड्स। अब आप देख रहे हो कि ये फ्लावर जो है हमारा वो इस गाइडलाइन के इस तरफ है, इधर आप देख रहे होगे नीचे की तरफ ये फ्लावर इस गाइडलाइन से बाहर जा रहा है, तो उसे हमें अंदर लेके आना है। तो कंट्रोल टी करके राइट क्लिक करके आपको वर्क करना है। वर्क करने के बाद आप इसको अंदर लेके आइए, जितना वो वहाँ पे अंदर है उतना ये अंदर यहाँ पे आना चाहिए। ये जो पोर्शन है हमारा वो इस तरह से होना चाहिए, ना कि इस तरह से, मतलब इसका जो डिस्टेंट है वो डिस्टेंट यहाँ पे भी सेम होना चाहिए। तो मैं इसे सेम करूँगा, यहाँ से मैंने एक सिलेक्शन लिया है यहाँ पे। अब मैं इसे कंट्रोल टी करके वर्क करूँगा। वर्क करने के बाद मैं इसे थोड़ा यहाँ से स्लाइड करूँगा। ये जैसी पत्ती यहाँ पर है वैसी पत्ती मैं यहाँ पर अंदर लेके आऊँगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक का रिपीट जो है वो परफेक्ट आ जाएगा। और ये पत्ती आपको दिख रही है ये भी सेम सेम रिपीट में आ गई है। इसे थोड़ा और सिलेक्ट करके आप थोड़ा एडजस्ट कर सकते हैं वर्क करके। ओके फ्रेंड्स, इतना हो गया। अब आपने इसका हाइट का देखना है, मतलब ये जो फ्लावर है वो यहाँ पे सेम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मतलब इसका जो जैसा इधर है वैसा इधर होना चाहिए, जैसा इधर है फ्रेंड्स वैसा इधर है, जैसा इधर है वैसा इधर होना चाहिए। और यहाँ पे तो आपको सीधा ही रिपीट मिलता है तो यहाँ पे कोई वांदा नहीं है, लेकिन हाइट में जो है इसका यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, तो इस यहाँ पे जितना है उतना रखना चाहिए और यहाँ पे भी जितना है उतना रहना चाहिए, मतलब सेम होना चाहिए। तो इसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके थोड़ा नीचे कर लूँगा, मुझे ये थोड़ा नीचे लग रहा है तो मैं इसे कंट्रोल टी करके वर्क करके यहाँ पे थोड़ा नीचे कर लूँगा। ओके, अब फ्रेंड्स आपने यहाँ पे एक सिलेक्शन लेना है और उसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है, उसे यहाँ पर रखना है। यहाँ पर आपने रख दिया, लेकिन आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पे परफेक्टली बैठ नहीं रहा है, इसको कट लग रहा है। अब फ्रेंड्स आपने फाइव नंबरिक में आपने फाइव दबाना है। फाइव दबाने से क्या होगा, इसकी जो ओपासिटी है वो फिफ्टी परसेंट हो जाएगी। तो उसके बाद मैं कंट्रोल टी करूँगा, इसको यहाँ पे उसके ऊपर बिठाऊंगा जहाँ पर वो है ओरिजिनल। इसे वर्क करके भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये हमारा हो गया फ्रेंड्स। अब मैं इसे ज़ीरो दबाऊंगा। नंबरिक में आपने ज़ीरो दबाने का है, मतलब वो जैसा होता है पहले वैसा हो जाता है। फिर आपने एल लेना है, लासो टूल, वहाँ से इसे ऐसा सिलेक्शन लेना है, रफ सिलेक्शन लेना है। अब इसे राइट क्लिक करके फेदर करना है आपने। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फेदर, फेदर पे करना है। टेन पिक्सल आपने फेदर दे देना है, फिर डिलीट कर देना है। ओके फ्रेंड्स, इसका जो रिपीट है वो परफेक्ट हो गया। उसी तरह से हम यहाँ पे भी करेंगे। इसको इतना सिलेक्ट कर लिया मैंने, अब इसे कॉपी कर लूँगा। कॉपी नहीं होगा क्योंकि लेयर है, इसको मैं लेयर उड़ा दूंगा। अब मैं इसे कॉपी करूँगा, अब यहाँ पे पेस्ट करूँगा, यहाँ पे रखूँगा। अब नंबरिक में फाइव दबा के इसको मैं उसके ऊपर बैठाऊंगा फ्रेंड्स। तो ये हमारा हो गया फ्रेंड्स। फिर से यहाँ पे लासो टूल से यहाँ पे एक रफ सिलेक्शन लेंगे, मतलब जहाँ पे बैठा है उसी जगह से सिलेक्शन लेना है फ्रेंड्स आपने। अब इसे फेदर करेंगे, राइट क्लिक करके फेदर, टेन पिक्सल का फेदर देके डिलीट कर देंगे, मतलब वो उस उतना मर्ज हो जाएगा। फिर आपने नंबरिक में ज़ीरो दबा देना है, फिर जो आपका है वो फिगर उसी तरह से हो जाएगा। इसी तरह से सेम आपने विथ में भी करना है। यहाँ पे आपने एक बड़ा सिलेक्शन ले लेना है, देख रहे होगे आप, सिलेक्शन ले लिया मैंने। अब मैं इसे कॉपी करूँगा, पेस्ट करूँगा और यहाँ पे रखूँगा। यहाँ पे रखने के बाद मैं नंबरिंग में फाइव दबाऊँगा, कंट्रोल टी करके वर्क करूँगा और वर्क करने के बाद उसको उसके ऊपर बिठाऊँगा। इतना आप एक सेपरेट पार्ट को भी सिलेक्ट करके वर्क करके ऐसा उसके ऊपर बिठा सकते हैं फ्रेंड्स। अब ये हो गया फ्रेंड्स। अब मैं इसे लासो टूल से सिलेक्शन लूँगा, जहाँ जहाँ बैठा है वहाँ से ही लेना है फ्रेंड्स आपने। अब मैं इसे राइट क्लिक करके फेदर करूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे टेन, फिर डिलीट, फिर नंबरिंग में आके आपको ज़ीरो दबा देना है। अब मैं इसको क्रॉप करके आपको दिखाऊंगा फ्रेंड्स कि इसको सीधा कैसे करते हैं। अभी आपका जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे इस Cross repeat के अंदर है, तो इसे मैं क्रॉप करूँगा पहले। अभी मैं इसकी गाइडलाइंस निकाल दूंगा। तो अभी इसे मैं डबल कैसे करूँगा आप देखना। तो यहाँ पे देख पाओगे फ्रेंड्स आप कि यहाँ पे इसका जो विथ का रिपीट है वो तो बैठ रहा है। अभी आप हमने बिठाया है तो बैठेगा ही। तो इसका जो विथ का रिपीट है फ्रेंड्स वो बैठ रहा है। कंट्रोल जेड कर दूंगा मैं। अभी इसका हाइट का रिपीट जो है वो नहीं बैठ रहा है फ्रेंड्स, आप देख रहे होगे यहाँ पे ये कट पड़ रहा है। इस फिगर को यहाँ पे बैठना है और इस फिगर को यहाँ पे बैठना है, बराबर। तो ये बैठ नहीं रहा है, तो इसे मैं बिठाऊंगा कैसे फ्रेंड्स? आपने क्या करना है, सिंपली इस फाइल को ऑफसेट कर लेना है पहले। आपने क्या करना है, सिंपली आपने इमेज साइज करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे तीन सौ होगा आपकी फाइल का जो रिजोल्यूशन होगा उसका हाफ कर देना है। मतलब तीन सौ है तो यहाँ पे डेढ़ सौ हुआ इसका हाफ। अगर दो सौ की फाइल है आपकी तो उसको आप सौ कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे अभी मैं डेढ़ सौ करूँगा। फिर जो इसका डायमेंशन है उस उसको आपने याद रखना है, ये हाइट का है और ये विड्थ का है फ्रेंड्स। तो इसे मैं याद रख लूँगा। आप देख रहे होगे यहाँ पे वन थ्री थ्री सेवन है पिक्सल्स और यहाँ पे हाइट में है जो आठ सौ बयालीस पिक्सल्स है, तो उसे मैं याद रखूँगा और इसे कैंसिल कर दूँगा। अभी मैं इसको ऑफसेट में जाऊँगा। ऑफसेट में आके यहाँ पे जो हमारा हाइट का जो रिपीट था वो था एट फोर टू, इधर ज़ीरो कर देना है आपने पहली बार, तो इसे मैं एंटर कर दूंगा। एंटर करने के बाद आप देख रहे होगे यहाँ पे जो इसका रिपीट नहीं बैठ रहा है, तो इसे मैं कंट्रोल ए करके सिलेक्शन करूँगा, अल्टर एस टी करके यहाँ पे सिलेक्शन को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ से इसको, ये मैंने आधी फाइल को सिलेक्ट कर लिया। तो अब मैं इस फाइल को ऑफसेट करूँगा। तो ऑफसेट में आपको क्या करना है, हाइट में ज़ीरो कर देना है। यहाँ पे जो आंकड़ा आपका होगा वो आपने डालना है वन थ्री थ्री सेवन।
आप देख रहे होगे फ्रेंड्स, ये वाला पार्ट जो है वो यहाँ पे परफेक्टली बैठ गया है, मतलब इसका ये रिपीट कंप्लीट हो गया है। अब इस फाइल को डबल कैसे करेंगे फ्रेंड्स, तो इस फाइल को डबल करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इस फाइल को सीधा रिपीट करना पड़ता है। तो इस फाइल को सीधा करने के लिए आपको कंट्रोल ए करना है, कॉपी करना है, कैनवास साइज में जाना है, कैनवास साइज में आपने परसेंटेज में हाइट में डबल कर देना है और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपका जो फाइल है वो क्रॉस आएगा, उसका जो रिपीट है वो नहीं बैठेगा, तो आपने सिंपली यहाँ पे ऑफसेट कर देना है। जो भी आपका ऑफसेट होता है आधा, वो आपने इधर ऑफसेट कर दिया है, मैंने कर लिया है। तो इसे मैं आपको दिखाता हूँ। इन दोनों लेयर्स को मैं मिक्स कर दूंगा। अब आप देख रहे होंगे इसका जो रिपीट है वो स्क्वायर में आ गया है फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, इस तरह से आप किसी भी डिज़ाइन का रिपीट बना सकते हो और उसको डबल टिबल अपने हिसाब से कर सकते हैं। अभी मैं इसको जितना चाहूँ उतना बढ़ा सकता हूँ, आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स हमारी बारी आती है क्वेश्चन की बारी। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि फ्रेंड्स, ये जो आपको दिख रहा है सब्सक्राइब फॉर माय वीडियोस, आपको वीडियो में कितनी बार शो हुआ है ये आपको बताना है, जिससे आप जीत सकते हो all over pack. Thank you for watching my videos. Subscribe and share friends.